जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी में बेहतरीन तरीके से लगे होंगे। जी हाँ दोस्तों, आपका इस वीडियो में नदी और दर्रे से सारे महत्वपूर्ण पॉइंट को इसमें डिस्कस करेंगे, क्योंकि आपका फिलहाल जो आपका एग्जाम सहायक चार्ज का हुआ है वन टू फिफ्थ का, उसमें इन टॉपिक से जो है क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ऐसे में ये टॉपिक जो है इक्वली इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा जो भी आगामी जो एग्जाम आपका होने वाला है सिक्स टू एट का या फिर वन टू फिफ्थ का रिमेनिंग जो बचा हुआ है, दोनों जो है भावी शिक्षक गणों के लिए ये वीडियो जो है हेल्पफुल रहेगी। तो वीडियो पे बने रहिएगा, नदी और दर्रे को कंप्लीट यहाँ पे इस वीडियो में देखेंगे और ये ट्रिक के थ्रू जो है इस टॉपिक को कवर अप करेंगे। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए सबसे पहले दर्रे को समझते हैं। तो दर्रे देखिए, सिक्किम की दर्रे। तो सिक्किम में कौन कौन से प्रमुख दर्रे आते हैं, तो यहाँ पे ट्रिक है, नाथू का सिक्का जल गया, नाथू का सिक्का जल गया। तो इस लाइन को आपको रिपीट करना है दोस्तों, नाथू का सिक्का जल गया। तो नाथू से आपका हो जाएगा नाथुला दर्रा और जल से हो जाएगा आपका जिलपल्ला दर्रा जो तीस्ता नदी पर है। तो ये सिक्किम के दो प्रमुख दर्रे हैं, ध्यान रखिएगा। नाथू का सिक्का जल गया और ये सिक्का से आप सिक्किम को, स्टेट को याद रखेंगे। तो इसको दो बार अगर रिपीट करते हैं आप लगातार तो ऑटोमेटिकली ये आपका जो है लर्न हो जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका उत्तराखंड के दर्रे। तो इसका ट्रिक है आपका हेमा मालिनी उत्तरी दर्रे में। तो हेमा मालिनी उत्तरी दर्रे में यानी मालिनी जो वर्ड है इसमें आपका जो है आपका तीन दर्रे आ जाते हैं। माँ से आपका आ जाता है माना दर्रा, ली से आपका आ जाता है लिपुलेख दर्रा और नी से आपका आ जाता है नीति दर्रा। तो उत्तराखंड के ये तीन प्रमुख दर्रे हैं। तो ट्रिक है आपका हेमा मालिनी उत्तरी दर्रे पर, उत्तरी से आप उत्तराखंड को याद रख सकते हैं। फिर नेक्स्ट स्टेट है आपका हिमाचल प्रदेश के दर्रे की बात करें तो इसका ट्रिक है रोहित के बड़े किले पर हिम गिरा, रोहित के बड़े किले पर हिम गिरा। तो रोहित, रोहित से आपका हो जाएगा रोहतांग दर्रा। और फिर आपका यहाँ पे नेक्स्ट आ जाता है वर्ड के बड़े किले पर जो है हिम गिरा। किले से आपका आ जाएगा शिपकिला दर्रा, किले से आपका आ जाएगा शिपकिला दर्रा जो कि सतलज नदी पर है। और बड़े से आपका आ जाएगा बड़ा लच्चा दर्रा। तो बड़ा लच्चा दर्रा, तो ध्यान रखिएगा इस लाइन को, रोहित के बड़े किले पर हिम गिरा। हिम से आप हिमाचल प्रदेश को याद रखेंगे। तो हिमाचल प्रदेश के इस तरह के जो है तीन प्रमुख जो है दर्रे आ जाते हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका अरुणाचल प्रदेश के दर्रे। तो इसका ट्रिक है आपका अरुणा ने बीज बो दिया, अरुणा ने बीज बो दिया। तो बो दिया यहाँ पे ध्यान रखिएगा, अरुणा से आपका अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। और यहाँ पे बीज बो दिया से, बो दिया से बोमडीला दर्रा हो जाएगा और दी से आपका दीपू दर्रा हो जाएगा और या से आपका हो जाएगा योगयाप दर्रा, योगयाप दर्रा। तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट है आपका जम्मू कश्मीर के दर्रे। तो जम्मू कश्मीर के प्रमुख दर्रे की अगर बात करें तो आपका आ जाता है काराकोरम दर्रा, जो भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। तो पूछ लिया जाएगा कि भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है, तो काराकोरम दर्रा है, जो कहाँ है, जम्मू कश्मीर में। जोजिला दर्रा जो कि सिंधु नदी में जो है इसका निर्माण होता है। फिर आता है पीर पंजाल दर्रा, बुर्जिल दर्रा और बनिहाल दर्रा। बनिहाल दर्रा, जो बनिहाल दर्रा की बात करें तो ये जवाहर सुरंग के नाम से जाना जाता है इस दर्रे को, तो इसको भी ध्यान रखिएगा, सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करें तो बोलन दर्रा, बोलन दर्रा जो है पाकिस्तान में पड़ता है और नाथुला दर्रा भारत चीन के बीच जो है <clears throat> जुड़ा हुआ है और ये सिक्किम में है नाथुला दर्रा। एलिफेंटा की दर्रा जो है, एलिफेंटा दर्रा ही पूछ लिया जाता है तो ये श्रीलंका में है। तो ये कुछ जो है फेमस दर्रे हैं वर्ल्ड वाइड जो काफ़ी पूछे गए हैं एग्जाम में। फिर है जो है तीजू दर्रा, तीजू दर्रा जो है आपका मणिपुर में पड़ता है। तो ये था दो, दोस्तों दर्रे से संबंधित इंपॉर्टेंट जो है सारे दर्रे और इसके ट्रिक। चलिए अब नदी को समझते हैं। चलिए रिवर्स की अगर बात करें तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि अरब सागर की खाड़ी पर गिरने वाली नदियां कौन-कौन सी है। तो अरब सागर की खाड़ी पर गिरने वाली नदियों का यहाँ पे ट्रिक से आप याद रखेंगे इस तरह कि सालू की माँ नर्मदा का सीन देखकर तृप्त हो गई। क्या है ट्रिक? सालू की माँ नर्मदा का सीन देखकर तृप्त हो गई। तो सा से आप याद रखिएगा साबरमती, लू से याद रखिएगा लूनी नदी और माँ से याद रखिएगा माही नदी, फिर आपका नर्मदा नदी आ जाती है और सीन से आप याद रखिएगा सिंधु नदी और यहाँ तृप्त से याद रखिएगा ताप्ती नदी। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो अरब सागर की खाड़ी में गिरने वाली जो है ये प्रमुख नदियाँ हैं, छह प्रमुख नदियाँ हैं, ध्यान रखिएगा, साबरमती, लूनी, माही, ताप्ती, सिंधु और नर्मदा। और इस इसे ट्रिक से भी इस तरह याद रख सकते हैं। तो इस लाइन को अगर दो बार जो है अगर रिपीट करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपका यहाँ पे लर्न हो जाएगा। नर्मदा नदी की बात करें तो यहाँ से पूछ लिया जाता है कि नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है, तो ये अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है ये। और इसकी सहायक नदी की अगर बात की जाए तो इसकी सहायक नदी है आपकी, देख सकते हैं इसकी तवा, दूधी, शक्कर, हिरन, ओरसन, कोनार, माचेक, ये सब जो है इसकी नर्मदा नदी की सहायक नदियां हैं। अरब सागर पर गिरने वाली प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है नर्मदा नदी, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है जबलपुर के पास यह धुआंधार जलप्रपात बनाती है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। विध्वंस विंध्याचल एवं सतपुड़ा के बीच यह एक भ्रंश घाटी से होकर गुजरती है नर्मदा नदी। इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट में ये सब है, इससे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। फिर है आपका खाड़ी से गिरने से पहले यह जवारन ज्वारनद मुख बनाती है। तो ध्यान रखिएगा क्या बनाती है, ज्वारन नद मुख भी बनाती है खाड़ी से गिरने से पहले। फिर बात कर लेते हैं तापी नदी यानी ताप्ती नदी की। तो इसका उद्गम स्थल है सतपुड़ा श्रेणी से ये जो है इसका उद्गम स्थल है। सतपुड़ा एवं अजंता के बीच यह भ्रंश घाटी बनाती है और इसकी सहायक नदी है पूर्णा। अगर बात करें हिमालय तंत्र से नदियाँ जो है तो पाँच है हिमालय तंत्र से। इसका जो है ट्रिक है, देख सकते हैं, तीस्ता मानस गंगा में बैठकर श्री गए, ये इसका ट्रिक है, तीस्ता मानस गंगा में बैठकर जो है श्री गए। तो यहाँ तीस्ता से आप तीस्ता नदी याद रखिएगा, मानस से मानस नदी, गंगा से गंगा नदी, और यहाँ पे ध्यान रखिएगा श्री से आपका जो है यहाँ पे धनश्री और सबनश्री नदी आ जाती है। तो ये जो है आपका ब्रह्मपुत्र तंत्र से जो है नदियाँ जो यहाँ पे प्रवाहित होती है। वहीं बात करें कि साबरमती नदी की, तो साबरमती नदी का उद्गम स्थल जो है आपका जसमंद झील में से होता है और ये राजस्थान में है। माही नदी का उद्गम स्थल खंबात की खाड़ी है जो कि मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा। वहीं घग्गर नदी का उद्गम स्थल शिवालिक पहाड़ी है जो कि आपके शिमला में देखने को मिलेंगे। वहीं लूनी नदी की अगर बात करें तो इसका उद्गम स्थल नाग पर्वत है और इसे भारत का लवण नदी के नाम से भी जाना जाता है। तो क्वेश्चन पूछ लेगा कि भारत की लवण नदी कौन सी है, तो आपका आंसर होना चाहिए लूनी, तो लूनी करेक्ट हो जाएगा। फिर अगर बात करें कि सिंधु तंत्र से यानी इंदुस रिवर्स में कौन कौन सी आ जाती है सिंधु तंत्र से रिवर, तो इसमें आपकी याद रखिएगा ट्रिक से in June car run beat slow, ये इसका ट्रिक है, in June car run beat slow, ये आपका सिंधु तंत्र से आने वाली नदियां हैं। इन से इंदुस यानी सिंधु नदी याद रखिएगा, जून से झेलम देखिएगा, कार से जो है यहाँ पे चिनाब नदी याद रख सकेंगे, और रन से रावी नदी, बीट से ब्यास नदी और स्लो से सतलज नदी, ये जो है आपके सिंधु तंत्र की नदियां हैं। और बारीकी से अगर बात करें तो सिंधु नदी का उद्गम स्थल पूछ लिया जाता है, तो सिंधु नदी का उद्गम स्थान जो है आपका मानसरोवर झील। और ये जो है आपकी गिरती है, कहाँ गिरती है, तो कराची के पूर्व अरब सागर में। तो इस बात को भी यहाँ पे ध्यान रखिएगा। सिंधु के बाईं तरफ की सहयोग नदियाँ जो होती है, सहायक नदियाँ जो है सतलुज है, ब्यास है, रावी है, चिनाब है, झेलम है। फिर अगर बात करें सिंधु की दाएं तरफ की सहयोग जो है सहायक नदियाँ की बात करें तो सहयोग नदी है, काबुल नदी है, कुर्रम नदी है और गोमले नदी है। तो ये सारी नदियाँ जो है सहायक नदियाँ हैं सिंधु नदी की। झेलम नदी का उद्गम स्थल पूछ लिया जाता है तो झेलम नदी का उद्गम स्थल शेषनाग झील है और झेलम और रावी पाकिस्तान में चिनाब नदी में मिल जाती है, इस फैक्ट को भी ध्यान रखिएगा। वहीं चिनाब नदी की बात करें तो इसका उद्गम स्थान जो है बड़ा बड़ा जो है लापचला दर्रा है और यह हिमाचल प्रदेश में जो है स्थित है और हिमाचल प्रदेश में इसे जो है चंद्रभागा के नाम से भी जाना जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा।
चिनाब नदी को हिमाचल प्रदेश में चंद्रभागा के नाम से जाना जाता है। रावी नदी, इसका जो है उद्गम स्थान जो है रोहतांग दर्रा है और इसी नदी के निकट ब्यासकुंड से ब्यास नदी निकलती है, जिससे कुल्लू घाटी कहते हैं, तो ध्यान रखिएगा। सतलज नदी की बात करें तो इसका उद्गम स्थान मानसरोवर झील होता है और ये भाखड़ा नांगल बांध सतलज नदी पर स्थित है, तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। हिमालय की तरफ फ्लोइंग नदी की अगर बात करें तो आपका गंगा जो है रिवर सिस्टम आ जाती है, तो इसको आप इस तरह से याद रख सकते हैं। राइट बैंक रिवर में या सोडा, ये ट्रिक है, या सोडा, या से यमुना, सो से सोन और दा से दामोदर नदी, ये जो है राइट बैंक रिवर है हिमालय की। और वहीं अगर बात करें लेफ्ट लेफ्ट बैंक रिवर, तो इसमें आपकी प्रमुख नदियां आ जाती है। इसका ट्रिक है, देख सकते हैं आप यहाँ पे, इसको याद रख सकते हैं three G K M, three G K M, जिससे आप यहाँ पे थ्री जी का मतलब होता है जी से तीन जी, तो थ्री जी में आपका आ जाता है, एक आता है गंती, दूसरा आता है घग्गर और तीसरा आ जाता है गंडक। ये जो है तीन रिवर हो गई और के से हो जाती है कोसी रिवर और एम से हो जाएगी महानदी। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ये लेफ्ट बैंक रिवर है हिमालय की। यमुना नदी की बात करें तो इसका उद्गम स्थल यमुनोत्री हिमानी है, यानी उत्तराखंड से ये इसका उद्गम स्थल है और यह इलाहाबाद में गंगा से मिल से मिलती है, तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। सोन नदी का उद्गम स्थल पूछ लिया जाता है तो ये अमरकंटक से, अमरकंटक की पहाड़ी से ये जो है इसका उद्गम स्थल रहता है। नेक्स्ट आ जाता है दामोदर नदी, तो इसका उद्गम स्थल छोटा नागपुर का पठार है। वहीं कोसी नदी की बात करें तो कोसी नदी को बिहार का शौक के नाम से भी जो है जाना जाता है, शोक के नाम से जाना जाता है। और घाघरा जो है इसके ऊपरी हिस्से को करनाली कहते हैं। और फिर गंडक नदी की अगर बात करें तो नेपाल चीन के पास हिमालय निकलकर सोनपुर के पास गंगा में मिलती है। तो ये गंडक नदी जो है नेपाल चीन के पास हिमालय से निकलकर सोनपुर के पास गंगा में मिलती है, इस बात को ध्यान रखिएगा। वहीं रामगंगा रिवर की बात करें तो यह कुमायूं हिमालय से निकलकर कन्नौज के पास गंगा में मिल जाती है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। वहीं गंगा रिवर का अगर उद्गम स्थल बात करें तो गंगोत्री हिमालयी है और उत्तराखंड में इसे भागीरथी के नाम से जाना जाता है गंगा नदी को, और बंगाल में इसे गंगा नदी को पद्मा के नाम से जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पूछ लिया जाता है कि बंगाल की खाड़ी पर गिरने वाली नदियाँ कौन कौन सी है, तो इसको ध्यान रखिएगा। बंगाल की खाड़ी पर गिरने वाली नदियों का अगर ट्रिक से याद रखिएगा तो इस तरह से इसका ट्रिक हो जाएगा आपका, ब्रह्म ब्रह्मा की गोदी में गंगा, तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ब्रह्मा यानी ब्रह्मपुत्र नदी, की मतलब कावेरी नदी, और फिर की से आप कृष्णा नदी भी याद रख सकते हैं, गोदी से आप गोदावरी नदी याद रखेंगे, और में से महानदी याद रखेंगे, और गंगा से गंगा नदी। तो ध्यान रखिएगा ये आपका जो है बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां हैं। गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा या वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। और गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, इस बात को भी ध्यान दीजिएगा, जिसकी लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। तो ये आपका जो है बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां हैं। वहीं खंबात की खाड़ी में गिरने वाली नदियों का ट्रिक क्या होगा? तो समानता वर्ड याद रखिएगा, ये शब्द याद रखिए, समानता। स से आपका साबरमती नदी, मा से माही नदी, न से नर्मदा नदी और ता से ताप्ती नदी। ये समानता शब्द याद रखिएगा। और इसी से जो है आपके ये जो रिवर हैं चार, ये खंबात की खाड़ी में गिरते हैं। तो खंबात में की खाड़ी में गिरने वाले रिवर हो गए साबरमती, माही, नर्मदा और ताप्ती। गंगा की सहायक नदी की अगर बात करें तो ये भी पूछ लिया जाता है, तो यमुना, गोमती, घघरा, सोन, कोसी, रामगंगा, ये सब गंगा रिवर की जो है ट्रिब्यूटरी रिवर्स हैं। नर्मदा और तापी नदी जो है डेल्टा नहीं बनाती है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा, काफ़ी बार एग्जाम में पूछ लिया गया है। नेक्स्ट है नर्मदा और तापी नदी नदी जो है महाखंड से होकर बहती है। कावेरी और गोदावरी जो है दक्षिण भारत में जोड़ी जोड़ी में बहती है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ डेन्यूब नदी जो है यूरोप देश में पाई जाती है और ये सर्वाधिक देशों से होकर गुजरने वाली नदी है। तो क्वेश्चन अगर पूछ ले कि आपका सर्वाधिक जो है देशों से बहने वाली गुजरने वाली नदी कौन सी है, तो आपका हो जाएगा डेन्यूब नदी। डेन्यूब नदी के किनारे बसे शहर कौन से हैं, इससे भी बन जाता है क्वेश्चन, तो याद रखिएगा बेलग्रेड, बुडापेस्ट, बुडापेस्ट और वियना, ये जो है आपके जो है कंट्रीज़ हैं और शहर हैं जो इसके डेन्यूब नदी के किनारे बसे हैं। वॉशिंगटन, वॉशिंगटन में कौन सी नदी है, तो पोटोमेक नदी बहती है। न्यूयॉर्क में हडसन नदी, वो नहीं, वहीं अगर बात करें लंदन में तो लंदन में टेम्स नदी, वहीं पेरिस में जो है यहाँ पे सोन नदी। ये जो है आपके शहर हैं जो इस नदी के किनारे बसे हुए हैं। जैसे आपका वॉशिंगटन जो आपका सिटी है वो पोटोमैक नदी के किनारे बसे हैं, न्यूयॉर्क सिटी जो है हडसन नदी के किनारे बसा है, वहीं टेम्स नदी के किनारे लंदन शहर बसा है और सोन नदी के किनारे पेरिस जो है सिटी बसा है। तो इस बात को भी ध्यान दीजिएगा। Thanks for watching.